हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ mushroom की रेसिपी। यूँ तो मार्केट में हर मौसम में mushroom मिलता है, लेकिन सर्दियों में इसे खाना सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। mushroom से अलग अलग टाइप की जो है डिशेस बन जाती है। mushroom में जो है ना पोटाशियम, कॉपर, आयरन, फाइबर जैसे जो है तमाम पोषक जो है तत्व होते हैं, जो कि हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। तो आज मैं बना रही हूँ mushroom ki sabji. तो यहाँ पे मैं लेके आ गई थी 400 ग्राम mushroom. तो जो mushroom है वो एकदम साफ़ थे, तो इसलिए जो है मैंने इन्हें ना डायरेक्ट काट लिया। तो मैं एक mushroom के जो है तीन हिस्से कर रही हूँ। तो आप जो है ना इनके इससे भी छोटे-छोटे जो है हिस्से कर सकते हैं, यानी कि काट सकते हैं, या फिर दो हिस्से कर सकते हैं। तो जो mushroom के पीसीस हैं ना मुझे इतने ही बड़े ना सही लगते हैं खाने में। तो यहाँ पे जो है मैंने कर लिया था गर्म पानी, ज़्यादा गर्म नहीं, गुनगुना पानी कर लिया था mushroom को धोने के लिए। तो यहाँ पे जो mushroom थे वो काफ़ी साफ़, तो मैंने क्या करा, डायरेक्ट जो है ना गर्म पानी करा, यानी कि गुनगुना सा, तो उसमें जो है ना mushroom को ना एक बार धो लेंगे। अगर थोड़ी बहुत जो mushroom में गंदगी होती है तो वो क्या होगा, गुनगुने पानी में यानी कि गर्म पानी में ना साफ़ हो जाएगा। कई बार जो mushroom है ना उनके ऊपर जो है थोड़ी सी ना गंदगी रहती है, तो आप क्या कर सकते हैं, चाकू की मदद से ना हल्का सा उन पर कट लगा के जो है इन्हें साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है ना mushroom मैंने जो है पानी में धो लिए थे। तो अब क्या करना है, mushroom में ना हम मिलाएंगे एक मैजिक मसाला। तो यहाँ पे जो है ना मैंने डाला है Chicken masala. जी हाँ, mushroom में मिलाएंगे हम Chicken masala. Chicken masala की जगह पे आप मीट मसाला भी डाल सकते हैं। जो वेजिटेरियन है टेंशन ना ले, ये एकदम जो मसाला होता है ना वेजिटेरियन ही होता है, इसमें कोई नॉनवेज नहीं मिला होता है। तो आप Chicken masala या मीट मसाला का ना इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे जो टेस्ट है ना सब्जी में वो बहुत अच्छा आता है। तो mushroom में जो है Chicken masala मैंने मिक्स करके जो है एक तरफ रख लिया। और यहाँ पे जो है मैंने लिए थे तीन मीडियम साइज़ प्याज। तो प्याज को क्या करना है, यहाँ पे ना चॉप करना है, लेकिन चॉप ना एकदम रफली चॉप करना है। तो आज जो सब्जी बनाएंगे ना हम झटपट वाला बनाएंगे, बिना प्याज टमाटर को ग्राइंड किए हुए और बारीक चॉप किए हुए। तो आज जो है ना सब्जी बनेगी एकदम झटपट और खाने का जो टेस्ट वो एकदम अलग ही होगा। तो यहाँ पे जो है मैंने ले लिए थे तीन टमाटर। तो टमाटर को भी सेम जो है ऐसे ही काटना है, एकदम रफली जो है ना चॉप कर लेना है। तो फ्रेंड वीडियो के एंड तक बने रहें और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पे जो टमाटर है वो मैंने चॉप कर लिए थे, यानी कि रफली काट लिया था। और यहाँ पे जो है मैंने लिए थे लहसुन। तो लहसुन को जो है यहाँ पे मैं छील लूँगी और छीलने के बाद ना इसको ना बीच में से कट लगा लूँगी ताकि जो लहसुन है वो जल्दी से छिल जाए। तो यहाँ पे जो लहसुन है वो छिल चुके थे, तो प्याज, टमाटर और लहसुन को ना एक प्लेट में रख लेंगे। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का।
तो अदरक को यहाँ पे ना मैं कर लूँगी कद्दूकस, क्योंकि अदरक जो है ना वो जल्दी से गलता नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे जो है इसे कद्दूकस कर लिया है। तो एक छोटा सा ही टुकड़ा लिया था। तो यहाँ पे मैंने कर लिया है गैस को ऑन और यहाँ पे रख दिया है कुकर। तो आज जो mushroom बनाएंगे हम बनाएंगे वो कुकर में, जो कि बनेगा बहुत ही ज़्यादा जल्दी ही और झटपट। तो यहाँ पे जो है मैंने डाला है सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में जो mushroom ki sabji है आज बनेगी एकदम ज़बरदस्त। तो जैसे ही तेल गरम हो गया था तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाला था जीरा, और जब जीरा चटक गया था ना तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लहसुन डाले थे। तो लहसुन को यहाँ पे अभी ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस एक मिनट के लिए पकाएंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो सूखी लाल मिर्च डाली और उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है प्याज। तो आज की जो रेसिपी है ना उसमें हमें जो है मसाले भी ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे जो प्याज है मैंने हाई फ्लेम पे भुना है, तो प्याज ज़्यादा नहीं भुनना है, सिर्फ प्याज का जो है एकदम लाइट जो गोल्डन परत चढ़ जाए ना तो बस उसके बाद जो है अदरक जो घिस के रखा था उसे जो है प्याज में डाल देंगे और उसके बाद मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे जो है एक चम्मच डाला कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर, और उसके बाद जो है इसे मिक्स कर लिया। और फिर जो टमाटर काट के रखे थे तो यहाँ पे जो है टमाटर को भी डाल देंगे। तो टमाटर जल्दी से गल जाए तो इसके लिए यहाँ पे डाल दिया स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे जो है एक चम्मच मैंने नमक डाला है। फिर यहाँ पे जो है मैंने टमाटर को मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद दो छोटी कटोरी से जो है यहाँ पे ना डाला है पानी। तो पानी डाल के ना आज क्या करना है, कुकर पे लगा देना है ढक्कन और उसके बाद जो है हाई फ्लेम पे लगानी है दो सीटियाँ। और जब दो सीटी आ जाए, कुकर का ढक्कन ठंडा हो जाए तो ढक्कन हटाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे जो प्याज टमाटर हैं वो गल चुके हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है फिर से गैस को ऑन करा और जो लहसुन है ना वो एकदम अच्छे से जो है ना गल चुका है। तो इसके लिए ना आप चम्मच से इस तरीके से ना चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए जो लहसुन है ना वो अच्छे से गल चुका है। तो अब क्या करना है, यहाँ पे जो पानी डाला था इसे है सुखाना। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे डाला है दो चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच यहाँ पे डाला मैंने लाल मिर्च पाउडर और उसके बाद जो है इनको अच्छे से मिक्स कर लिया। तो यहाँ पे जब मसाला सिकुड़ जाए ना तब उसके बाद यहाँ पे मैंने जो mushroom रखे हुए थे ना मसाले के साथ मिक्स करके तो उसे जो है डाल देंगे। साथ में मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाला है Garam masala और टेस्ट और बढ़ाने के लिए यहाँ पे एक चम्मच डालेंगे Kasuri methi और उसके बाद जो है इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो यहाँ पे जो है मसालों के साथ जो है mushroom को दो मिनट के लिए पका लेंगे और उसके बाद ना मैं यहाँ पे डालूंगी ग्रेवी के लिए पानी। तो एक कटोरी के करीब मैंने यहाँ पे जो है पानी डाला है। पानी ज़्यादा ना डालें, ज़्यादा पानी भी ना अच्छी नहीं लगती है mushroom ki sabji में।
तो पानी डालने के बाद जो है फिर से इसको मिक्स कर लूँगी और उसके बाद जो है ना कुकर का ढक्कन लगा दूँगी और तीन सीटी के बाद जो है ना गैस को बंद करेंगे। तो पहली सीटी हाई फ्लेम पे और बाकी लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे जो है सीटी लग गई थी, ढक्कन ठंडा हो गया था कुकर का। तो सब्जी जो है हमारी बन चुकी है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी। तो आप इस सब्जी को रोटी चावल के साथ आप सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी, आप मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड टाटा बाय बाय।